नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित विभिन्न संपादकीय जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। इस क्रम में चलिए देखते हैं कि आज कौन-कौन से महत्वपूर्ण संपादकीय हैं, लेकिन उससे पूर्व एक नजर इस प्रश्न पर डालते हैं। प्रश्न है कि चीन की प्रसारवादी नीतियों ने क्वाड की प्रासंगिकता में वृद्धि कर दी, कथन की समीक्षा करें। इस प्रश्न का जवाब छुपा हुआ है आगे के किसी एक संपादकीय में, और ये रहे आज के तीन महत्वपूर्ण संपादकीय। इसमें से यह जो पहला संपादकीय है जिसका शीर्षक है Until Vaccine, इसे लिया गया है the Hindu newspaper से, और इस प्रश्न को हम पेपर सेकंड मतलब सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र द्वितीय के साथ इसे जोड़कर देख सकते हैं। दूसरा Mixed Signal, इसे जीएस के पेपर थर्ड में हम इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के साथ इसे जोड़कर देख सकते हैं। और तीसरा China Drives Quad, इसे हम पेपर सेकंड में ही आईआर या इंटरनेशनल रिलेशन के साथ जोड़कर देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं विस्तार के साथ एक एक संपादकीय को। तो ये रहा पहला संपादकीय जिसके शीर्षक की बात हमने पहले ही कर ली है। यह शीर्षक है Until Vaccine on unlock 5, Aadhaar unlock 5। तो ये आखिर ये है क्या? हमें यह पता है कि कोविड नाइनटीन महामारी के प्रसार को रोकने के लिए देशव्यापी स्तर पर, मतलब राष्ट्रीय स्तर पर मार्च महीने के अंतिम सप्ताह और अप्रैल महीने में संपूर्ण देश में लॉकडाउन की घोषणा की गई। उसके बाद लॉकडाउन के नियमों में ढील बरतते हुए अनलॉक की प्रक्रिया प्रारंभ हुई और अभी तक 4 अनलॉक की प्रक्रिया हो चुकी है और पांचवें दौर के अनलॉक की प्रक्रिया अब प्रारंभ होने वाली है। इस पांचवें दौर के अनलॉक की प्रक्रिया में शिक्षा, मनोरंजन और बिजनेस कॉन्फ्रेंस के नियमों में जो सख्ती थी उसमें ढील दी जा रही है और सिनेमा मल्टीप्लेक्स को 50% की क्षमता के साथ खोलने की बात की जा रही है। अब अगर हम कोविड नाइनटीन के संक्रमण के दर की बात करें या संक्रमण की स्थिति की बात करें तो कई शहरों में जो संक्रमण की गति है, जो दर है, वह बढ़ रही है और राष्ट्रीय स्तर पर प्रत्येक दिन औसतन 60,000 नए संक्रमित जो व्यक्ति हैं वो सामने आ रहे हैं। वहीं अगर हम John Hopkins corona virus resource centre data की बात करें तो उसके अनुसार जो संक्रमण की दर है वह कुछ दिनों में कम हो रही है।
तो अब ये जो अनलॉक फाइव का जो पांचवा दौर है, मतलब अनलॉक फाइव जो प्रारंभ होने वाला है, तो उससे संबंधित अगर हम चिंताओं की बात करें जिसकी चर्चा संपादकीय में की गई है, तो वह यह है कि 15 अक्टूबर, ध्यान दीजिएगा, 15 अक्टूबर के बाद राज्यों को यह कहा गया है कि वह स्कूल और कोचिंग सेंटर को खोल सकते हैं फेज वाइज, और यह जो रीओपन होगा उसमें छात्र के समक्ष यह विकल्प है कि वह स्कूल जाएं या ना जाएं। अब यहां पर एक रिसर्च है और इस रिसर्च में यह बात कही जा रही है कि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश इन दोनों राज्यों में यह देखा गया है कि बच्चों में जो संक्रमण की दर बढ़ी है उसका कारण है कि ये बच्चे समान आयु वर्ग वाले संक्रमित जो बच्चे हैं उनके संपर्क में आए थे और यही कारण है कि बच्चों में संक्रमण की दर बढ़ी है। अब हमें यह पता है कि आर्थिक गतिविधियों में प्रसार के लिए सरकार के द्वारा जो लॉकडाउन के नियम है उन नियमों में ढील दी जा रही है। परिवहन के साधनों के साथ-साथ माल वाहन है उनकी तीव्रता में भी बढ़ोतरी हो रही है। लेकिन इसमें क्या बात देखी जा रही है, तो देखा यह जा रहा है कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है तो उसमें स्वस्थ लोक व्यवहार की कमी देखी जा रही है। वह कैसे? तो वह इस तरीके से कि लोग बसों और ट्रेनों में जो सफर कर रहे हैं तो फिर वो मास्क को जिस तरीके से पहनना चाहिए उस तरीके से वो प्रॉपर उसे नहीं पहन रहे हैं। उसके अलावा सार्वजनिक स्थानों पर लोग थूक रहे हैं और जो कमर्शियल कॉम्प्लेक्स है वहां पर भीड़ देखी जा रही है। अब बात रही सिनेमा हॉल और मल्टीप्लेक्स को खोले जाने की, तो ऐसे स्थान इनक्लोज्ड स्पेस होते हैं, मतलब कि ये खुले स्थान नहीं होते हैं, ये बंद स्थान होते हैं। और इन बंद स्थानों पर अगर लोगों का आना जाना प्रारंभ होगा तो कोविड नाइनटीन संक्रमण का जो खतरा है, जो जोखिम है, वह पहले की तुलना में काफी बढ़ेगा। और वो बढ़ेगा खासकर ऐसे लोगों के द्वारा जिसे हम कहते हैं एसिम्प्टोमेटिक इंडिविजुअल्स। एसिम्प्टोमेटिक इंडिविजुअल्स का अर्थ यहां पर यह है कि वैसे व्यक्ति जो कोविड नाइनटीन से संक्रमित तो हैं लेकिन उनमें कोविड नाइनटीन से संक्रमित होने का जो लक्षण होता है वो लक्षण नहीं दिखता है। उसके अलावा जब सिनेमा हॉल और मल्टीप्लेक्स खुलेंगे तो जो रेस्टोरेंट होते हैं उसमें भी लोगों का आना जाना होगा, लोग वहां पर भी खाना पीना संबंधी व्यवहार करेंगे और इसके लिए वो मास्क को हटाएंगे। तो कुल मिलाकर बात यहां पर यह है कि जो जोखिम है संक्रमित होने का या जो खतरा है संक्रमित होने का, वह पहले की तुलना में यहां पर क्या होगा, वह बढ़ेगा। अब अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो निष्कर्षता संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि अर्थव्यवस्था की गति को बढ़ाने के लिए अनलॉक की जो प्रक्रिया अपनाई जा रही है वह सही है।
लेकिन सरकार के लिए यह भी आवश्यक है कि कोविड 19 का जो स्वास्थ्य प्रभाव है उसकी समझ को विकसित करे और उसकी समझ को विकसित करने के लिए सरकार के द्वारा उस पर ध्यान केंद्रित किया जाए। सरकार बार-बार रिकवरी रेट पर जोर देती है, लेकिन यह भी सच है कि राज्यों के द्वारा स्तरीय रूप से, स्टैंडर्ड रूप से ना तो जांच की जा रही है और ना ही कोई रिपोर्ट सही ढंग से दी जा रही है। मतलब ये कि स्तरीय जांच की ना तो विधि अभी मौजूद है और ना ही स्तरीय रिपोर्ट मौजूद है। उसके अलावा एडिटोरियल में यह बात कही जा रही है कि आवश्यकता इस बात की है कि बरसात के ये मौसम और आगे जो शीत ऋतु प्रारंभ होगा, विंटर सीजन प्रारंभ होगा, तो संक्रमण से संबंधित जो खतरा है उसको कम करने के लिए सहज नीति को अपनाए जाने की आवश्यकता है। मतलब एक ऐसी नीति जिसमें कि लोग सहजता से उन व्यवहारों का अनुपालन करें जो कोविड 19 संक्रमण के खतरे को कम करता है। इसके अलावा जब तक इसका सही निदान, मतलब कोविड 19 महामारी का सही निदान उपलब्ध नहीं होता है, तब तक सरकार के द्वारा जितने भी कदम उठाए जाते हैं तो हर एक कदम का लक्ष्य स्वास्थ्य का संरक्षण जरूर ही होना चाहिए, चाहे वो आर्थिक गतिविधि को बढ़ाना हो, क्योंकि आर्थिक गतिविधि तभी बढ़ती है जब लोगों के द्वारा आर्थिक गतिविधियों में संलग्नता बढ़ती है, और यह जो संलग्नता और क्रियाविधि में शामिल लोगों की संख्या में बढ़ोतरी होगी तो एक सबसे बड़ा खतरा इसमें यह होगा कि कोविड 19 संक्रमण की दर में भी वृद्धि होगी। इसीलिए सरकार का जो लक्ष्य होना चाहिए वह प्राथमिक लक्ष्य होना चाहिए स्वास्थ्य को संरक्षण प्रदान करे। तो इस प्रकार हमने इस पहले एडिटोरियल में जो कि कोविड 19 संक्रमण से संबंधित है और उसमें जो अनलॉक 5 या फेज 5 की जो बात की जा रही है उस पर हमने एक नजर डाली। चलिए बढ़ते हैं अब अपने दूसरे एडिटोरियल की ओर, और ये रहा हमारा दूसरा एडिटोरियल जिसका शीर्षक है mixed signals on September GST data. इसका आधार क्या है? इसका आधार है अद्यतन वस्तु सेवा कर आंकड़ा, मतलब latest goods and services tax संबंधित जो डेटा है वो। अब देखिए आंकड़ा क्या कहता है, जरा इस पे गौर कीजिए। जो आंकड़े हैं वह आंकड़े यह कहते हैं कि सितंबर माह में जो जीएसटी का संग्रह है वह कितना रहा, वह आंकड़ा है पंचानवे हजार चार सौ अस्सी करोड़ रुपए, ठीक है। और अगर इसकी तुलना पिछले वर्ष के सितंबर महीने से करें तो इसमें 4% की वृद्धि देखी जा रही है। वहीं चालू वित्त वर्ष, मतलब जो वित्तीय वर्ष है, फाइनेंशियल ईयर है 2020-21, के प्रथम छमाही, मतलब पहले छह महीने में अगर हम देखें तो सितंबर महीने में जीएसटी संग्रह में वृद्धि देखी जा रही है। वहीं अगर परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स की हम बात करें तो उसके अनुसार देखें तो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का जो सितंबर माह का इंडेक्स है वह कितना है, 56.8%। और अगर उसकी तुलना अगस्त महीने से करें तो वह कितना था, 52%। मतलब यहां भी हम क्या देख रहे हैं कि 4% यहां भी इंडेक्स में बढ़ोतरी देखी जा रही है। अब आगे देखें क्या कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स अगर 50% से ऊपर होता है तो यह इंडिकेट करता है या सूचित करता है क्या कि आर्थिक गतिविधियां जो है या आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि हो रही है। वहीं अगर यह 50 से नीचे होता है तो इसका मतलब है कि आर्थिक गतिविधियों में संकुचन हो रहा है। ठीक है, वहीं जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है वह यह भी बताता है कि विनिर्माण की जो गतिविधि है वह पिछले साढ़े आठ वर्षों में, ध्यान दीजिएगा, पिछले साढ़े आठ वर्षों में अपने उच्च स्तर पर मौजूद है। साथ ही वाणिज्य मंत्रालय के अगर मर्केंटाइज ट्रेड डेटा की अगर बात करें तो सितंबर महीने का जो ट्रेड डेटा हुआ यह है कि जो धातु अयस्क है उसमें 43% की वृद्धि हुई है और फार्मा उत्पाद जो है उसमें भी 28% की वृद्धि हुई है। किस संदर्भ में? भारतीय खरीद के संदर्भ में। तो मतलब यहां पर यह है कि यह क्या संकेत है? यह संकेत इस बात का है कि धातु अयस्क और फार्मा उत्पाद की भारतीय खरीद, मतलब इसके जो आयात में वृद्धि हुई है, यह आयात वृद्धि यह संकेत करता है कि विनिर्माण की जो गतिविधि है उसमें बढ़ोतरी देखी जा रही है, उसमें बढ़ोतरी हो रही है। और विनिर्माण गतिविधियों में जो बढ़ोतरी हो रही है तो इसका मतलब यहां पर यह है कि जो जीएसटी है तो जीएसटी का संग्रह भी बढ़ रहा है और यही जीएसटी की प्रवृत्ति देखी गई किसमें, सितंबर के महीने में। आगे देखिए, आगे यहां पर यह बात कही जा रही है समीक्षा के रूप में संपादकीय में कि सितंबर महीने में जीएसटी के संग्रह में जो 4% की वृद्धि देखी जा रही है और यह जो वृद्धि की बात कही जा रही है वह सितंबर 2019 मतलब पिछले साल के सितंबर महीने की। तो यहां पर यह बात जानना बहुत जरूरी है क्या कि 2019-20 वित्तीय वर्ष के प्रथम छमाही में जो सितंबर का महीना था उसमें जीएसटी संग्रह सबसे कम था और उसमें जीएसटी संग्रह में संकुचन था 2.7% का। तो यहां पर यह बात कही जा रही है कि जिस सितंबर 2020 की तुलना हम सितंबर 2019 में कर रहे हैं तो उस सितंबर 2019 में जीएसटी संग्रह में कमी आई थी। एक तो यह बात। दूसरी बात देखें क्या है कि चिंता इस बात की भी है कि सितंबर 2020 में जीएसटी संग्रह में जो वृद्धि देखी जा रही है, क्या इस प्रवृत्ति को आगे बनाया रखा जा सकता है? वह इसलिए क्योंकि जो चालू वित्तीय वर्ष है, मतलब वित्तीय वर्ष 2020-21, तो यह जो वित्तीय वर्ष है, इस वित्तीय वर्ष के अगर हम प्रथम छमाही की बात करें, मतलब अप्रैल से और सितंबर महीने तक की अगर हम बात करें, तो जो कुल राजस्व संग्रह है उसमें 25% की गिरावट देखी जा रही है अगर हम तुलना करें वित्तीय वर्ष 2019-20 के प्रथम छमाही से। तो इसीलिए यहां पर यह बात कही जा रही है कि जो सितंबर महीने में जो जीएसटी का संग्रह हुआ, क्या इस प्रवृत्ति को हम बनाए रख सकते हैं? फिर आगे देखिए क्या है कि 2020-21 के बजट में जीएसटी संग्रह में वृद्धि का लक्ष्य रखा गया, कितना? 12.8%। अब यहां पर यह है कि क्या 12.8% के इस जीएसटी संग्रह में वृद्धि के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है? तो मौजूदा आर्थिक गतिविधियों को और कोविड 19 महामारी के संक्रमण की जो दर है उसको देखते हुए हम यह कह सकते हैं कि इस चालू वित्तीय वर्ष में 2020-21 में 12.8% के लक्ष्य को प्राप्त करना इतना आसान नहीं होगा। अब जीएसटी परिषद की बैठक होने वाली है और इस जीएसटी परिषद की बैठक में अब इस बात पर चर्चा होगी कि 3 लाख करोड़ रुपए की जो जीएसटी क्षतिपूर्ति है, ठीक है, तो यह जो क्षतिपूर्ति है, इस क्षतिपूर्ति से संबंधित जो विवाद है केंद्र और राज्य के बीच में, तो उसका कैसे समाधान किया जाए, ठीक है। जीएसटी क्षतिपूर्ति के संदर्भ में यहां पर यह बात बताना जरूरी है, वह यह कि 1 जुलाई 2017 से जीएसटी को लागू किया गया। अब इससे पहले, मतलब 1 जुलाई 2017 से पहले राज्यों के द्वारा जितनी भी राशि अप्रत्यक्ष कर से प्राप्त की जाती थी, तो मान लें कि वह राशि अगर 100 रुपए हो और 1 जुलाई 2017 जीएसटी लागू होने के बाद राज्यों के द्वारा जितने भी अप्रत्यक्ष कर से प्राप्ति होती है, अगर उसमें अंतर है तो वह होती है क्षतिपूर्ति। तो मान लें कि 1 जुलाई 2017 से पहले राज्य के द्वारा जो अप्रत्यक्ष कर से प्राप्ति थी वह थी 100 रुपए, और 1 जुलाई 2017 के बाद अगर राज्य के द्वारा अप्रत्यक्ष कर से प्राप्ति अगर मान लें कि 50 रुपए है, तो इसका मतलब है उसे कितने का नुकसान हो रहा है, 50 रुपए का उसे नुकसान हो रहा है। और यह ही यही है क्षतिपूर्ति। तो यह क्षतिपूर्ति किसके द्वारा? यह क्षतिपूर्ति की जाती है केंद्र सरकार के द्वारा। तो यहीं पर यह बात कही जा रही है कि 3 लाख करोड़ रुपए की जीएसटी की क्षतिपूर्ति है और यह केंद्र और राज्य के बीच में एक विवाद है। अब यहां पर यह है कि वित्तीय वर्ष 2020-21 मतलब चालू वित्तीय वर्ष जो चल रहा है, उसकी दूसरी छमाही में क्या सटीक कर संग्रह प्रवृत्ति की भविष्यवाणी की जा सकती है? अगर ये हो तो यह काफी अच्छा होगा। एक तो इस संदर्भ में कि यह एक समाधान प्रस्तुत करेगा केंद्र और राज्य के बीच में जो विवाद है जीएसटी क्षतिपूर्ति की उसमें, और दूसरा कि अगर यह समाधान हो जाता है केंद्र और राज्य के बीच में जीएसटी क्षतिपूर्ति जो है उससे संबंधित, तो एक विश्वास की जो कमी देखी जा रही है केंद्र और राज्य के बीच में, तो यह जो विश्वास की कमी है उस विश्वास में क्या होगी, बढ़ोतरी होगी। तो जीएसटी संग्रह जो सितंबर माह में किया गया उस पर यह एडिटोरियल आधारित है और उसके विभिन्न आयामों को इस संपादकीय में छुआ गया है। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम एडिटोरियल की ओर, और यह जो एडिटोरियल है इसका शीर्षक है China Drives Quad, और इसका आधार क्या है? इसका आधार है विदेश मंत्री का, मतलब भारत के विदेश मंत्री का क्वाड की बैठक में शामिल होना, और ये कहां हो रहा है? यह हो रहा है टोक्यो में। अब हम बात करें अगर क्वाड की, तो मतलब क्वाड्रिलेटरल फोरम, इसमें जुड़े हुए जो देश हैं वो चार देश हैं, इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। अगर हम इसके ओरिजिन की बात करें तो 2004 ईस्वी में पूर्वी हिंद महासागर में जो सुनामी आया था और उस सुनामी से जो क्षेत्र प्रभावित हुए थे, उन प्रभावित क्षेत्रों को राहत पहुंचाने के लिए चारों देशों ने एक साथ कार्य किया था। चारों देश मतलब इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा यह जो सफल कार्य किया गया, तो 2007 ईस्वी में जापान के तत्कालीन प्रधानमंत्री शिंजो अबे ने हिंद प्रशांत अवधारणा की नींव रखी। वो इस अवधारणा के साथ आए और उन्होंने अमेरिका, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के सहयोग पर जोर दिया। और अभी के अंतिम के दो वर्षों की अगर हम बात करें तो शिंजो अबे की यह जो अवधारणा है, इस अवधारणा को व्यापक रूप से स्वीकार किया गया है। मतलब ये कि हिंद प्रशांत जो अवधारणा है, मतलब यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के मध्य जो मजबूत सहयोग की बात है, उस पर जोर दिया जा रहा है और उसकी यथार्थ को स्वीकार किया जा रहा है। वहीं अगर हम चीन और क्वाड की बात हम करें तो देखें, चीन ने हमेशा से देखिए क्वाड को क्या कहा। पहली बात तो यहां पर यह है कि चीन ने क्वाड को इस नजरिए से देखा है कि क्वाड जो है वह चीन को, चीन के प्रभाव को रोकने का एक तुच्छ प्रयास है, जबकि उसी के समानांतर चीन यह भी बात करता है कि यह जो क्वाड है वह वैश्विक शांति एवं सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा है। वहीं कोविड 19 महामारी के बाद चीन की जो आक्रामक नीति रही है, इस आक्रामक नीति ने क्वाड के आधार को काफी मजबूत किया है। लेकिन यहां यह भी महत्वपूर्ण बात है कि चारों देशों की बात की जा रही है, मतलब इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये प्रत्यक्ष रूप से चीन के विरुद्ध नहीं जाना चाहते हैं, क्योंकि इन सभी के आर्थिक हित चीन के साथ जुड़े हैं और चारों देशों ने समय-समय पर क्वाड को कमतर करने का प्रयास किया है। अगर मैं भारत की ही बात करूं यहां पर, तो 2007 ईस्वी में भारतीय नौसेना ने जापान, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर की नौसेना को वार्षिक मालाबार नौसेना अभ्यास में आमंत्रित किया। चीन ने इसका विरोध किया। यहां तक कि चीनी मीडिया ने यह जो अभ्यास हुआ और ये जो देश शामिल हुए उसको एक संज्ञा दी, नाम दिया आसियान नाटो। और भारत में भी इसका विरोध हुआ। तो जब भारत में इसका विरोध हुआ तो भारत सरकार ने बाद में खुद को इससे अलग कर लिया। हालांकि 2014 में फिर से क्वाड की दिशा में कार्य प्रारंभ हुआ। 2015 ईस्वी में जापान को मालाबार अभ्यास में शामिल किया गया। मालाबार अभ्यास की जो मैं बार बार बात कर रहा हूं यहां पर, वह उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइंटी टू ईस्वी में इसे प्रारंभ किया गया था और यह वार्षिक नौसेना अभ्यास है अमेरिका और इंडिया के बीच में। तो हम यहां पर अभी तक क्या देखें कि 2014 ईस्वी में फिर क्वाड की दिशा में प्रयास प्रारंभ हुआ। 2015 में जापान को मालाबार अभ्यास में शामिल किया गया और अब ऑस्ट्रेलिया को भी इसमें शामिल किया जाएगा। तो अब अगर भारत के ही संदर्भ में देखें तो काफी हद तक 2000, अगर हम 7 के बाद से 2014 की बात करें तो इसमें हमें एक गैप दिखता है। वहीं 2007 के बाद ऑस्ट्रेलिया अपने कारणों से क्वाड से अलग हुआ, फिर उसके बाद 2012 में अमेरिका भी इसमें काफी शिथिल रहा। तो यह महत्वपूर्ण यहां पर यह है क्वाड के संदर्भ में कि इन चारों देशों ने, ने भी अपने तरीके से क्वाड को कमतर करने का प्रयास किया था, लेकिन वर्तमान में क्वाड की प्रासंगिकता में वृद्धि हुई है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है चीन की आक्रामक नीति, जो क्षेत्रीय और वैश्विक इन दोनों स्तरों पर अपने प्रभाव में वृद्धि करना चाहता है और अपने प्रभाव को बढ़ाता है। वहीं चीन, अगर भारत के संदर्भ में देखें चीन को, तो चीन की जो नीति रही है भारत की, वो हमेशा उसे पीछे धकेलने वाली नीति रही है। जैसे लद्दाख का जो वर्तमान गतिरोध है वह, दूसरा पाकिस्तान और चीन के बीच में एक मजबूत सैन्य साझा होना, और तीसरा जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप्स है उसमें जब भी भारत की सदस्यता की बात की जाती है तो चीन उसका विरोध करता है। अब वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भारत क्वाड की प्रासंगिकता को स्वीकार करता है और भारत क्वाड के प्रति काफी आशान्वित है। और यहां पर यह भी उल्लेखनीय है कि केवल भारत ही आशान्वित नहीं है, बल्कि जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया भी अब क्वाड को लेकर काफी आशान्वित है। ठीक है, और भारत यह भी जानता है कि चीन की यह जो आक्रामक नीति है जिसमें लगातार वृद्धि देखी जा रही है, उसके प्रतिकार के रूप में क्वाड एक महत्वपूर्ण हथियार हो सकता है। इसीलिए भारत अब क्वाड को मजबूत करने की दिशा में लगातार प्रयासरत है।
तो इस प्रकार हमने तीसरे और अंतिम एडिटोरियल में यह देखा कि जो क्वाड है उस क्वाड के संदर्भ में चीन का क्या दृष्टिकोण है, क्वाड की वर्तमान में क्या प्रासंगिकता है और भारत का क्या नजरिया है क्वाड को लेकर। अब एक नजर जरा इस प्रश्न पर डालिए। प्रश्न है कि पार्सेल द्वीप समूह और स्प्रेटली द्वीप समूह निम्न में से किस क्षेत्र में स्थित हैं? ऑप्शन है, ऑप्शन ए पूर्वी हिंद महासागर, ऑप्शन बी पश्चिमी हिंद महासागर, ऑप्शन सी दक्षिणी चीन सागर और ऑप्शन डी तस्मान सागर। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। कमेंट सेक्शन में आप इसका जवाब दीजिए और आपके जवाब का इंतजार रहेगा। तो इस प्रश्न के साथ ही एडिटोरियल से रिलेटेड इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.